नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे दोषी लोक सूचना पदाधिकारी एवं प्रथम अपीलीय प्राधिकार को किस प्रकार आर्थिक दंड धारा बीस एक के तहत लगाया जा सकता है, साथ साथ धारा बीस दो के तहत विभागीय कार्रवाई की भी अनुशंसा करवाई जा सकती है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप जो भी सुविधा हो आप लोग अधिक से अधिक इसे शेयर करेंगे, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो तथा भ्रष्टाचार को मिटाने में कुछ सहयोग मिल सके। चलिए देखिए, मैं एक वाद में लगातार एक ही वाद में लगभग 18 माह से सुनवाई करता आ रहा हूँ। इस पर कई बार राज्य सूचना आयोग द्वारा स्पष्ट प्रतिवेदन देने को कहा गया है, लेकिन बार-बार स्पष्ट आदेश के बावजूद लोक सूचना पदाधिकारी सह थाना अध्यक्ष द्वारा वांछित सूचना न प्रदान कर आवेदक के साथ-साथ सूचना आयोग को भी गुमराह कर रहे हैं। आशा है इस बात में सूचना आयोग द्वारा मुख्य सूचना आयुक्त के माध्यम से अवश्य कार्रवाई की जाएगी तथा आर्थिक दंड के साथ-साथ विभागीय कार्रवाई की भी संभावना है। इसलिए आप लोग भी इस तरह प्रतिवेदन लिखकर सूचना आयोग में सुनवाई से पूर्व अवश्य जमा करें। चलिए किस प्रकार लिखेंगे इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। सेवा में श्रीमान राज्य मुख्य सूचना आयुक्त, जिसके भी कोर्ट में हो या सूचना आयुक्त के कोर्ट में, उनका नाम पता भी दे सकते हैं। सूचना भवन पटना 15, विषयवाद संख्या L A two six five six oblique two zero two zero के दिनांक इतना को दस बजकर तीस पूर्वाह्न की सुनवाई में अपना प्रतिवेदन देने के संबंध में एवं दोषी पर धारा बीस एक और बीस दो की कार्रवाई करने के संबंध में। यह मेरा नाम है। बनाम में प्रथम अपीलीय पदाधिकारी सह पुलिस निरीक्षक हैं और लोक सूचना पदाधिकारी थाना अध्यक्ष हैं। कई थाना अध्यक्ष को स्पष्ट आदेश मिल गया है। तीन चार थाना अध्यक्ष वहाँ उपस्थित भी हुए, लेकिन स्पष्ट वांछित सूचना नहीं प्रदान कर रहे थे।
इस बार अंतिम चेतावनी देकर इन्हें छोड़ा गया था, लेकिन इसके बावजूद भी अब तक वांछित सूचना उपलब्ध नहीं करवाई गई है और सूचना मांगने के कारण मुझ पर दो बार एफआईआर भी दर्ज करवाया जा चुका है। इतना ही नहीं, हत्या करने की नीयत से मुझ पर हमला भी करवाया गया है। मैं गंभीर रूप से घायल भी हुआ था और मुझ पर ही एफआईआर दर्ज करवा दिया गया है मेरे प्रतिपक्षीगण के मिली भगत से। मैंने प्रपत्र को द्वारा दिनांक सत्ताईस बारह दो हज़ार अठारह को वांछित सूचनाएं के लिए आवेदन प्रेषित किया था, लेकिन वांछित सूचनाएं सो समय नहीं दी गई। दूसरा, मैंने प्रथम अपील हेतु तेरह दो दो हज़ार उन्नीस को आवेदन किया, लेकिन प्रथम अपीली प्राधिकार द्वारा भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। तीसरा, सूचना मांगने के कारण तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी रणवीर राउत द्वारा मेरे प्रतिपक्षी गण सुनील शर्मा एवं अन्य से मिलकर मुझ पर एवं मेरे परिवार के सदस्यों पर ही कांड संख्या इतना धारा इतना के तहत दर्ज करवा दिया गया। इसकी शिकायत भी की गई थी। चौथा, प्रथम बार सूचना आयोग के पत्रांक पाँच सौ इकसठ राज्य सूचना आयोग दिनांक चार तीन दो हज़ार इक्कीस से नोटिस होने पर तत्कालीन लोक सूचना पदाधिकारी सह ओपी प्रभारी रामनिवास चौधरी द्वारा भी वांछित सूचनाएं प्रदान न कर मेरे प्रतिपक्षीगण धनेश्वर शर्मा एवं अन्य से मिलकर साजिश रचते हुए पुनः कांड संख्या इतना अंडर सेक्शन इतना इतना के तहत दर्ज करवा दिया गया है, जिसमें मुझे एवं मेरे पूरे परिवार को फंसाने का प्रयास किया गया है, जबकि रामनिवास चौधरी द्वारा हत्या कराने का की नीयत से मेरे साथ लूटपाट करवाते हुए मेरे मोबाइल, पैसा, पर्स एवं अन्य सामान छीनकर मेरे सिर, आंख, मुंह, गर्दन आदि पर गंभीर प्रहार कर जख्मी कर बेहोश कर दिया गया था। पांचवा, बार बार सूचना आयोग के स्पष्ट आदेश के बावजूद मुझे वांछित सूचनाएं नहीं दी जा रही है, जबकि इस पर वर्षों से सुनवाई होती आ रही है। इस प्रकार आप लोग जो भी स्थिति हो पॉइंट टू पॉइंट अवश्य लिखेंगे, जिससे सूचना आयुक्त को ठीक से समझ में आए। छठा, लोक सूचना पदाधिकारी सह थानाध्यक्ष रामनिवास चौधरी द्वारा ज्ञापांक इतना दिनांक इतना से मुझे अन्य बिंदुओं पर सूचना प्रदान करते हुए मुझे एवं आयोग को भी गुमराह करने का प्रयास किया गया है। लोक सूचना पदाधिकारी सह थानाध्यक्ष रविकांत कुमार द्वारा भी ज्ञापांक डी आर नंबर बाईस बाईस दिनांक उन्नीस एक बाईस से वांछित सूचना न प्रदान कर अन्य बिंदुओं पर सूचना देकर गुमराह किया गया है। आठ, न्यायालय के स्पष्ट आदेश के बावजूद वर्तमान लोक सूचना पदाधिकारी सह रतवारा उप अध्यक्ष प्रमोद प्रसाद द्वारा भी वांछित सूचना न प्रदान कर डी आर नंबर बाईस बाईस डेट उन्नीस एक बाईस की अभिप्रमाणित छायाप्रति दी गई है। इस प्रकार सभी मुझे एवं आयोग को गुमराह कर रहे हैं, जो ज्ञापांक इतना इतना से भेजा गया है।
नौ, ऐसी स्थिति में स्वसमय सूचना अधिकार अधिनियम 2005 का पालन नहीं करने पर दोषी पर rti act 2005 की धारा बीस एक के तहत आर्थिक दंड लगाया जाए। सूचना मांगने के कारण मुझ पर एवं मेरे परिवार के सदस्यों पर झूठे कांड में फंसाने एवं न्यायालय के स्पष्ट आदेश का उल्लंघन करने एवं जनता को जानबूझकर परेशान करने एवं ससमय नियमानुसार काम नहीं करने के कारण दोषी पर rti act 2005 की धारा बीस दो के तहत अनुशासनिक कार्रवाई के लिए सिफारिश भी करें एवं मुझ दिव्यांग के परिवार को आर्थिक क्षति के लिए धारा बीस आठ बी के तहत मुआवजा भी दिलाने की कृपा की जाए। इसके लिए मेरा पूरा परिवार आयोग का सदा आभारी बना रहेगा। नोट, अब भी पीआईओ द्वारा मेरे प्रतिपक्षीगण से मिलकर मेरी हत्या की साजिश कर रचते आ रहे हैं। यदि मेरी हत्या होती है तो इसमें दोषी पीआईओ भी होंगे। अनुलग्नक जो भी आप लगाना चाहते हैं, जो भी साक्ष्य हो, आप पत्रांक दिनांक देकर आप लगाएंगे, अपना हस्ताक्षर, मोबाइल नंबर, दिनांक अवश्य दे देंगे। इस प्रकार हम लोग पीआईओ के खिलाफ आर्थिक दंड के साथ साथ विभागीय कार्रवाई भी करवा सकते हैं तथा क्षतिपूर्ति हेतु मांग भी कर सकते हैं। जय हिंद।